Hello friends, welcome to my study fit of physical education channel. दोस्तों, यह ग्यारहवां practice सेट है, जैसा कि MP वर्ग two, UP T G T P G T, U P L T grade, B P S C T R E four सभी के लिए वीडियोज है। जो भी Physical Education के किसी भी कंपटीशन एग्जाम का प्रिपरेशन कर रहे हैं तो मेरे चैनल पर डेली बेसिस पर प्रैक्टिस कीजिए। और थ्योरी सेशन देखना है तो सभी पार्ट चैप्टर वाइज आपके थ्योरी सेशन पढ़ाए गए हैं। चैनल की Playlist में जाइए और सभी थ्योरी सेशन अच्छे से वहाँ पे देखिए। तो दोस्तों, डेली बेसिस में आपको टारगेट पूरा करवा रही हूँ कि डेली कुछ ना कुछ आप प्रैक्टिस करते रहेंगे तो आपके हैबिट में बना रहेगा, जिससे आज एग्जाम में आसानी होगी। तो चलते हैं आज के क्वेश्चंस की तरफ। क्वेश्चन है, योग चित्तवृत्ति निरोध परिभाषा है। तो दोस्तों, इस डेफिनेशन को किसने दिया है? योग चित्तवृत्ति निरोध, इस परिभाषा को दिया है महर्षि पतंजलि ने। यानी कि चित्त की वृत्तियों को पूर्णतया रोक देना योग कहलाता है। और वेदव्यास की परिभाषा है योग समाधि है। और संपूर्णानंद ने कहा है कि योग आध्यात्मिक कामधेनु है। और संपूर्णानंद का ही एक परिभाषा है कि आत्मसंस्कार का एकमात्र उपाय योग है। एंड भगवत गीता के अनुसार योग कर्मसु कौशलम, यानी कर्म करने की निपुणता ही योग है। योग शास्त्र के अनुसार सभी चिंताओं का परित्याग करके निश्चिंत हो जाना ही योग है। कठोपनिषद का कहना है कि इंद्रियों की स्थिरता को ही योग माना गया है। जिसकी इंद्रिय स्थिर हो जाती है वह अप्रमत्त हो जाता है। एंड वेदों का कहना है कि योग एक ऐसी विधि है जिसे अपनाकर व्यक्ति अपने व्यक्तित्व का सर्वांगीण विकास कर सकता है तथा अपनी जीवात्मा को परमात्मा के साथ जोड़ सकता है। डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन ने कहा है कि योग वह पूरा तंत्र पथ है जो व्यक्ति को अंधेरे से प्रकाश की ओर लाता है। तो दोस्तों, योग के बारे में संपूर्ण जानकारी लेना है तो आप योग वाले Playlist में जाइए, जिसमें हम योग से रिलेटेड, षटकर्म से रिलेटेड सारे वीडियोज मैंने बनाए हुए हैं थ्योरी सेशन, तो वहाँ पे आप जाके जरूर देखिए। क्वेश्चन नंबर टू है, यूनानी चिकित्सा चिकित्सक जो है हिपोक्रेटस के अनुसार किस किस्म के व्यक्ति आमतौर पर कमजोर, आलसी, अक्रिय, सुस्त और निस्तेज होते हैं तथा अपना काम काफी धीमी गति से करते हैं। तो दोस्तों, यह जो है निरुत्साहित प्रकार के व्यक्ति होते हैं। तो जो हिपोक्रेटस थे, इन्होंने पर्सनालिटी के वर्गीकरण में चार प्रकार के पर्सनालिटी बांटे हुए हैं, जिसमें इन, इनका पहला है कफ प्रवृत्ति वाले, जिसे कोलेरिक कहा जाता है, दूसरा काले पित्त वाले मेलनकोलिक, तीसरा पीले पित्त वाले यानी प्लैग्मेटिक, और चौथा अधिक रुधिर वाले यानी सैंग्यूनिक।
जो कफ प्रवृत्ति वाले होते हैं, कोलेरिक होते हैं, वह शारीरिक रूप से तो अच्छे होते हैं, शक्तिशाली होते हैं, बट संवेगात्मक रूप से कमजोर, चुस्त और स्वभाव से चिड़चिड़ा यानी गुस्से वाले स्वभाव के होते हैं। दूसरा इन्होंने बांटा है काले पित्त वाले यानी मेलानकोलिक, जो शारीरिक और संवेगात्मक दोनों रूप से कमजोर और निराश और दुखी होते हैं एंड विषादग्रस्त होते हैं। और तीसरा उन्होंने बांटा है पीले पित्त वाले यानी प्लाग्मेटिक, जिसे हम निरुत्साहित भी कहते हैं। वो शारीरिक रूप से कमजोर होते हैं बट संवेगात्मक रूप से सशक्त और सुस्त होते हुए भी आनंदयुक्त होते हैं। तो यहाँ पे सुस्त निस्तेज कहा है, आलसी कहा है, तो ये निरुत्साहित लोग होते हैं यानी पीले पित्त वाले प्लाग्मेटिक। और चौथा इन्होंने बांटा है अधिक रुधिर वाले यानी कि संज्ञूनिक, जिसमें रक्त की अधिक मात्रा होती है, जो प्रसन्नचित्त होते हैं, कर्मठ, उत्साही, हंसमुख, आशावादी होते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री है, मांसपेशियों में किस तत्व की पर्याप्त मात्रा होने से खिलाड़ी देर तक नहीं थकता है? तो which element is present sufficient quantity in the muscles so that the player does not get tired for a long time. तो दोस्तों मांसपेशियों में जो है ग्लाइकोजन जमा रहता है, जो हम कार्बोहाइड्रेट लेते हैं, जो ऊर्जा का मुख्य स्रोत होता है, ग्लूकोज में कन्वर्ट होकर ऊर्जा देता है। लेकिन जितना ऊर्जा हमको आवश्यकता होती है वो ग्लूकोज में कन्वर्ट हो जाता है। जो एक्स्ट्रा बचा रहता है वो हमारे मांसपेशियों में इकट्ठा रहता है और लीवर में इकट्ठा रहता है। जो हम कार्य करते हैं उस दौरान ये ऊर्जा बन के पुनः हमको कार्य में लाता है। क्वेश्चन नंबर सोलह है, चार है कि सोलह वर्ष तक के बच्चों के लिए क्रिकेट की कौन सी प्रतियोगिता होती है? Which cricket competition is held for children up to under sixteen age. तो दोस्तों Deodhar trophy, Vijay Merchant trophy, Ranji trophy, Cooch Behar trophy, ये चारों के चारों क्रिकेट से रिलेटेड ट्रॉफी हैं, जिसमें से आपका यहाँ पे राइट आंसर दिया हुआ है Vijay Merchant trophy under sixteen के लिए, विजय मर्चेंट ट्रॉफी। लेकिन दोस्तों किताब में आपके एसएनसी की बुक में आपका दिया हुआ है under nineteen S G F I C K Naidu trophy, under nineteen open में Cooch Behar trophy, under sixteen S G F I में Vinoo Mankad trophy, under fifteen में विजय मर्चेंट दिया हुआ है, बट यहाँ पे अंडर सिक्सटीन में आपका विजय मर्चेंट ऑप्शन राइट दिया हुआ है बुक में। क्वेश्चन नंबर फाइव है, बास्केटबॉल मैच में बैक कोर्ट से आगे के कोर्ट में बॉल को टीम द्वारा कितने समय में पहुंचा देना चाहिए? यानी कि आपके टीम के पास यदि बॉल है तो आपके अपोजिट टीम में आठ सेकंड के अंदर पहुंचा देना होता है बास्केटबॉल को।
जैसे कि बास्केटबॉल में कई सारे नियम होते हैं, जैसे कि एक तीन सेकंड का नियम होता है, जिसमें एक खिलाड़ी विपरीत टीम की जो प्रतिबंधित क्षेत्र होता है उसमें तीन सेकंड से अधिक बॉल को नहीं रख सकता। आठ सेकंड का नियम क्या है कि जिस खिलाड़ी के हाथ में अपने कोर्ट में बॉल हो, वह उसको वह उसकी टीम को आठ सेकंड के अंदर विपरीत टीम के कोर्ट में बॉल को प्रवेश कराना होता है। एक होता है इसमें चौबीस सेकंड का नियम, यानी जिस जिस टीम के नियंत्रण में बॉल होती है उसे चौबीस सेकेंड से के अंदर विपरीत टीम पर बास्केट के लिए अंक लेने के लिए प्रयास करना होता है, यानी बास्केट में डालना होता है बॉल को। और पाँच सेकंड का नियम क्या होता है कि थ्रो इन या फ्री थ्रो लेने के दौरान अंपायर की सीटी बजने के बाद पाँच सेकेंड में थ्रो इन या फ्री थ्रो के लिए गेंद छोड़नी पड़ती है। एक चौदह सेकंड का भी नियम होता है। चौदह सेकंड का नियम क्या होता है कि जिस टीम के नियंत्रण में बॉल होती है उसको चौबीस सेकंड के अंदर विपरीत टीम के कोर्ट में बास्केट में डालकर अंक लेना होता है। यदि वो ऐसा नहीं कर पाता है या गिर जाता है तो उसको एक्स्ट्रा चौदह सेकंड का पूरा समय दिया जाता है। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, मेरुदंड में हड्डियों की संख्या कितनी होती है? What is the number of bone in spine? तो दोस्तों हमारी स्पाइन में कुल तैंतीस हड्डियाँ होती हैं बच्चों में, और वयस्क होने पर छब्बीस हो जाती हैं। जैसे कि हमारे सर्वाइकल बोन सात होती है, वक्ष थोरेसिक बोन बारह होती है, लंबर यानी कि जो कमर वाली पाँच होती हैं, जो सेक्रल होता है वो पाँच होती है, जो आगे चलकर वयस्क होने पर पाँचों मिलकर चार एक हो जाती हैं। कॉक्सिजियल जो होता है वो चार होता है, जो आगे बड़े होने पर चारों मिलकर एक हो जाता है। इस प्रकार छब्बीस हड्डियाँ बचती हैं वयस्क होने पर। क्वेश्चन नंबर सात है, भारत में हॉकी का ओलंपिक स्वर्ण पदक अंतिम बार किस ओलंपिक में जीता है? Indian India last won an Olympic gold medal in hockey in which Olympic? तो दोस्तों सबसे पहले हॉकी में भारत ने भाग लिया था उन्नीस सौ अट्ठाईस एम्स्टर्डम में, और पहला बार ही गोल्ड मेडल जीता था। और ऐसे करते करते उन्नीस उन्नीस सौ साठ को छोड़कर उन्नीस सौ साठ में रजत पदक जीता है, उसको छोड़कर उन्नीस सौ अस्सी तक लगातार स्वर्ण पदक जीता था भारत ने ओलंपिक में। और उन्नीस सौ अस्सी मास्को रूस में इन्होंने अंतिम गोल्ड मेडल जीता था भारत ने हॉकी में। अगर क्वेश्चन पूछेगा दोस्तों अभी तक हॉकी में भारत ने कितने मेडल जीते हैं, तो तेरह मेडल जीत लिए हैं। कितने? तेरह। कुल तेरह मेडल जीते हैं, जिसमें से आपका आठ स्वर्ण हो गया एंड एक रजत प्लस तीन कांस्य पदक। आठ स्वर्ण 1960 को छोड़कर 28 से लगातार 1980 तक जीता है और 1960 में एक रजत पदक एंड कांस्य पदक उन्नीस सौ अड़सठ, उन्नीस सौ बहत्तर और 2020 टोक्यो ओलंपिक एंड 2024 पेरिस ओलंपिक। ये चारों में कांस्य पदक जीता है, यानी कि कुल तेरह पदक भारत ने हॉकी में जीता हुआ है ओलंपिक में, आठ स्वर्ण, एक रजत, चार कांस्य पदक। सॉरी दोस्तों, यहाँ पे चार होगा, चार कांस्य पदक। किसने कांस्य पदक जीते हैं? चार। ठीक है, क्वेश्चन नंबर आठ है, बास्केटबॉल वर्ल्ड सीरीज की शुरुआत कब हुई? तो बास्केटबॉल वर्ल्ड सीरीज की शुरुआत जो है वह बास्केटबॉल वर्ल्ड सीरीज की शुरुआत हुआ 1903 में। कब हुआ? 1903 में। क्वेश्चन नंबर नाइन है, बेसबॉल की प्रत्येक टीम में कितने खिलाड़ी होते हैं? How many players are there in each basketball team? दोस्तों बास्केटबॉल टीम में, बेसबॉल टीम में, सॉरी दोस्तों, बेसबॉल टीम में कहाँ का ये राष्ट्रीय खेल है? संयुक्त राज्य अमेरिका का। इसे प्रत्येक टीम में नौ खिलाड़ी होते हैं, याद रखिएगा। और इसकी गेंद का भा, वजन जो है 142 से एक सौ उनचास ग्राम होता है। बेसबॉल में प्रत्येक टीम में नौ खिलाड़ी होते हैं एंड छः स्थानापन्न होते हैं। कुल मिलाकर के पूरे खिलाड़ी होते हैं पंद्रह, लेकिन प्रत्येक टीम में नौ खिलाड़ी होते हैं, स्थानापन्न छः होते हैं। क्वेश्चन नंबर दस है, शरीर के अंगों के विकास के लिए कौन सी शिक्षा महत्वपूर्ण है? Which education is important for the development of body parts? तो यह physical education, option number C. Question number ग्यारह है, महाराजा रणजीत सिंह वर्ल्ड कप किस खेल से संबंधित है? तो दोस्तों महाराजा रणजीत सिंह वर्ल्ड कप जो है वह हॉकी से रिलेटेड है। क्वेश्चन नंबर बारह है, निम्न में से कौन सा फुटबॉल क्लब सबसे पुराना है? Which of the following football club in the oldest? तो दोस्तों जो फुटबॉल क्लब है सबसे पुराना फुटबॉल क्लब है आपका शेफील्ड फुटबॉल क्लब। कौन सा है? शेफील्ड फुटबॉल क्लब सबसे पुराना फुटबॉल क्लब है जो 24 अक्टूबर सत्रह सौ सत्तावन में इंग्लैंड में खोला गया। और भारत का फुटबॉल में सबसे पुराना क्लब कौन है? तो डलहौजी क्लब है, ये भी याद रखिएगा। 1880 में पंजाब पश्चिम बंगाल में, पश्चिम बंगाल कोलकाता में खोला गया। ठीक है, तो वर्ल्ड का पूछेगा, सीधे पूछेगा कि फुटबॉल का पहला सबसे पुराना क्लब कौन है? शेफील्ड फुटबॉल क्लब, 24 अक्टूबर अठारह सौ सत्तावन इंग्लैंड में। और भारत का सबसे पुराना फुटबॉल क्लब कौन है? तो डलहौजी क्लब, 1880, पश्चिम बंगाल कोलकाता।
क्वेश्चन नंबर तेरह है, प्रयोगवाद का शिक्षा के क्षेत्र में किसने प्रयोग किया? Who use experimentalism in the field of education. तो दोस्तों प्रयोगवाद के जनक है जॉन डीवी, इन्होंने ही शिक्षा के क्षेत्र में सबसे पहले प्रयोग किया। इन्होंने अनुभव को ही मेन माना। आदर्शवाद के जनक यानी आइडियोलॉजी के प्लेटो हैं, यथार्थवाद के अरस्तु हैं और एक्सपेरिमेंटलिज्म व्यवहारवाद या प्रयोगवाद के जॉन डेवी हैं और प्रकृतिवाद नेचुरलिज्म के रूसो हैं, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर चौदह है कि स्टीपल चेज स्पर्धा यानी पानी बाधा दौड़ में 400 मीटर की ट्रैक में धावक को कितने राउंड दौड़ना होगा? How many rounds will a runner have to run in 400 metre track and track in steeplechase event. तो दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं स्टीपल चेज इवेंट में कुल 35 बाधाएं होती हैं। कितने? 35, जिसमें से 28 बाधाएं होती हैं प्लस 7 पानी बाधा होती हैं, तो कुल 35 होती है। कितना राउंड हो जाएगा? सात पचे पैंतीस, यानी कि हर चार बाधा और एक पानी बाधा दौड़ हर राउंड में होता है। तो कितना होगा? चार एक पाँच सत्ते पैंतीस, यानी कि साढ़े सात राउंड। यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, किस संकुचन में मांसपेशियों की लंबाई परिवर्तित होती है? In which contraction the length of the muscles change. तो दोस्तों लंबाई परिवर्तित होती है तो उसको आइसोटोनिक कहेंगे। क्या कहेंगे? आइसोटोनिक। लंबाई में कोई चेंजिंग नहीं आएगा तो उसे हम कहेंगे आइसोमेट्रिक, स्टैटिक यानी कि स्थिर संकुचन। आइसोटोनिक यह है गतिशील संकुचन के अंतर्गत आता है, जिसे आइसो मतलब सेम, टोनिक मतलब गति, यानी कि सेम गति। ठीक है, तो आइसो मतलब सेम और टोनिक मतलब तनाव, सेम तनाव होता है। ठीक है, सेम तनाव। तो आइसोटोनिक की खोज ली डोनो ने उन्नीस सौ चौवन में किया था। एंड सेम तनाव होता है इसमें, पेशी छोटी या बड़ी होती है, प्रत्यक्ष गति करता हुआ दिखाई देती है और शक्ति प्राप्त करने की सर्वोत्तम विधि होती है। ये दो प्रकार का होता है, कंसेंट्रिक और इसेंट्रिक। कंसेंट्रिक यदि मांसपेशी की लंबाई छोटी होती है तो कंसेंट्रिक कंट्रक्शन कहते हैं, यदि मांसपेशी की लंबाई बड़ी होती है तो उसको इसेंट्रिक कंट्रक्शन कहते हैं। इसमें जैसे कैलिस्थेनिक व्यायाम, एक ही स्थान पर दौड़ना, भार प्रशिक्षण, मेडिसिन बॉल थ्रो के साथ व्यायाम या उपकरणों तथा बिना उपकरणों दोनों के साथ किया जाता है। दूसरा होता है आपका आइसोमेट्रिक कंट्रक्शन, आइसोमेट्रिक एक्सरसाइज, जो हेटिंगर और मुलर ने उन्नीस सौ तिरपन में खोजा था। इसमें आइसो मतलब सेम, मैट्रिक मतलब लंबाई, यानी सेम लंबाई, प्रत्यक्ष कोई गति नहीं होता दिखाई देता, पेशी की लंबाई सेम होती है, कोई चेंज नहीं होता, जैसे दीवार को धक्का मारना। एंड तीसरा होता है आइसोकाइनेटिक, यानी कि जिसे आइसो मतलब सेम, काइनेटिक मतलब गति, यानी सेम गति होता है। उन्नीस सौ अड़सठ में जेम्स पिराइन ने खोजा था। मशीनों की सहायता से होता है, जैसे पानी वाले खेलों में ज़्यादा होता है, जैसे रोइंग, नाव खेलना, तैरना आदि। इसे विस्फोटक शक्ति और शक्ति सहनशीलता दोनों विकास होता है आपका आइसोकाइनेटिक से।
क्वेश्चन नंबर सोलह है, पेनाल्टी स्ट्रोक किस खेल से संबंधित है? तो आप सबको पता है पेनाल्टी स्ट्रोक किससे है। Penalty stroke is related to which game? तो पेनाल्टी स्ट्रोक जो है वह हॉकी से रिलेटेड है, ठीक है। किक, पेनाल्टी किक होता तो फुटबॉल होता, पेनाल्टी स्ट्रोक है, पेनाल्टी कॉर्नर है, ये सभी आपके हॉकी से होंगे। तो पेनाल्टी स्ट्रोक का संबंध हॉकी से है। यदि रक्षक टीम द्वारा जानबूझकर या अनजाने में ऐसा फॉल किया जाता है जिससे गोल होने से बच गया हो, अथवा पेनाल्टी कॉर्नर के समय लगातार जानबूझकर स्थिति का उल्लंघन करने के प्रयास पर दिया जाता है। पेनाल्टी स्ट्रोक स्ट्राइकिंग अर्थात डी के अंदर के अटैकर्स खिलाड़ी द्वारा दिया जाता, लिया जाता है। डी के अंदर ऐसा गलती होता है तब पेनाल्टी स्ट्रोक लिया जाता है, याद रखिएगा। नेक्स्ट है, इनमें से कौन द्वितीय प्रकार के लीवर का उदाहरण है? मोस्ट इंपॉर्टेंट है, which of the following is an example of second type lever. तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं भी सीट की स्थिति आपका प्रथम प्रकार के लीवर में होती है, सीटअप जो है तृतीय प्रकार के लीवर में होती है, यहाँ पे पुशअप जो है आपका द्वितीय प्रकार के उत्तोलक में आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने आपको बताया था एफ ए आर तीन सौ बारह, यानी कि प्रथम प्रकार के उत्तोलक में एक्सिस बीच में होता है फोर्स और रेसिस्टेंस के, और द्वितीय प्रकार के उत्तोलक में रेसिस्टेंस यानी भार बीच में होता है फोर्स और एक्सिस के यानी बल और फलक्रम के, और तृतीय प्रकार के उत्तोलक में फोर्स यानी कि बल बीच में होता है एक्सिस और रेसिस्टेंस के। तो जो हमारा उत्तोलक होता है वो प्रथम प्रकार के उत्तोलक में आपका एक्सिस बीच में होता है। जैसे हमारे बॉडी में एग्जाम्पल जैसे एक्सटेंशन ऑफ फोर आर्म यानी बाह को फैलाना, एंड एंकल को मोड़ना, टखने को मोड़ना, सिर का आगे पीछे झुकना, वॉलीबॉल में स्मैश करना और वी सीटअप, ये प्रथम प्रकार के उत्तोलक में है। द्वितीय प्रकार के उत्तोलक में रेसिस्टेंस यानी भार बीच में होता है, जिसे बल का लीवर कहते हैं। इसमें जैसे नींबू निचोड़ने का मशीन, सरौता, कूड़ा उठाने की मशीन होता है। हमारी बॉडी में जैसे प्लांटर फ्लेक्शन, प्लांटर फ्लेक्शन का होता है कि हम उंगली के पंजों के ऊपर हम खड़े होते हैं, ठीक है, और जब पंजों को ऊपर की तरफ उठाते हैं घुटने की तरफ तो उसे हम डोर्सी फ्लेक्शन कहते हैं, जबकि नीचे की तरफ करना होता है पंजों को, यानी पंजे के बाद आप खड़े होंगे, जैसे कि वॉलीबॉल में आप वॉलीबॉल में जैसे स्मैश कर रहे हैं तो उस पोजीशन में खड़े होंगे तो आपका डोर्सी प्लांटर फ्लेक्शन होता है। तो द्वितीय प्रकार के उत्तोलक का उदाहरण है प्लांटर फ्लेक्शन, पुशअप, जबड़े का खुलना, बंद होना, एंड वॉलीबॉल और बास्केटबॉल में पंजे से जंप लेना, ये सभी द्वितीय प्रकार का एग्जाम्पल है। तृतीय प्रकार का उत्तोलक में फोर्स बीच में होता है, यह गति का उत्तोलक कहा जाता है, मानव शरीर में सबसे ज़्यादा पाया जाता है।
और जैसे नाव चलाना, बेलचे से मिट्टी उठाना। हमारी बॉडी में एग्जाम्पल होता है तृतीय प्रकार के उत्तोलक का आर्म फ्लेक्शन। अगर आर्म एक्सटेंशन बोलेगा तो प्रथम प्रकार का लीवर, आर्म फ्लेक्शन बोलेगा तो तृतीय प्रकार का lever. And thigh flexion, hamstring curl, घुटने का मुड़ना, सिटअप, हाथ को ऊपर उठाना, ये सभी थर्ड प्रकार के लीवर के एग्जाम्पल हैं। क्वेश्चन नंबर अठारह है, बीजिंग ओलंपिक में पुरुष वर्ग की टेनिस की एकल स्पर्धा का स्वर्ण पदक किसने जीता था? तो बीजिंग ओलंपिक 2008 में हुआ था, इसमें स्वर्ण पदक राफेल नडाल ने जीता था, याद रखिएगा टेनिस में। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, कौन सा प्रोजेक्टाइल प्रक्षेप का उदाहरण है? तो दोस्तों हवा में फेंकी गई गेंद, ये प्रोजेक्टाइल प्रक्षेपण का उदाहरण है, हवा में फेंकी गई गेंद। जैसा कि मैंने आपको बताया हुआ है, ये प्रोजेक्टाइल वाला क्वेश्चन हर बार इस समय पूछा जा रहा है। जैसे दो बार BPSC T I one, T I two, T I two और टी I three का एग्जाम्पल हुआ, एग्जाम हुआ, दोनों में पूछा हुआ। तो जो आपका ट्रेजेक्ट्री हवा में फेंकी हुई गेंद यानी कि प्रोजेक्टाइल प्रक्षेप होता क्या है, जैसे कि javelin throw, shot put, discus throw आदि को इस कोण पर या इस एंगल पर फेंका जाए कि वह अधिकतम दूरी तय करे। इसका ज्ञान हमें प्रोजेक्टाइल यानी प्रक्षेपण के अंतर्गत होता है। जैसे किसी वस्तु के यदि 45 डिग्री कोण पर फेंका जाता है तो वह वस्तु अधिकतम दूरी तय करती है। यदि 90 अंश के कोण पर फेंका जाता है कोई भी दूरी तय नहीं करती है। ठीक है, इसमें बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो आपको मैंने बताया हुआ है, किनसियोलॉजी बायोमैकेनिक्स में जाकर देख लीजिए। इसमें एक रेंज होता है, यानी प्रक्षेपण में प्रारंभिक दूरी तथा अंतिम दूरी के बीच के जो दूरी होता है उसे रेंज कहते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, ये मान लीजिए वस्तु है, यहाँ से हम फेंक रहे हैं। ठीक है, यहाँ से हम फेंकेंगे तो इस आपका पैराबोला टाइप का यू आकार का फिगर बनेगा, आकार बनेगा। तो इसमें प्रारंभिक से लेकर और इसके बीच की जो दूरी होगा इसी को हम रेंज कहेंगे। क्या कहेंगे? ये रेंज हो जाएगा। अपेक्स क्या होता है, इधर से जो ऊपर की तरफ जा रहा है, जब फेंकी गई वस्तु अपने उच्चतम बिंदु अर्थात सर्वाधिक ऊंचाई पर पहुंचती है तो उसे हम एपेक्स कहते हैं, एपेक्स। ठीक, अब यहाँ से ये जो है फिर असेंट टाइम डिसेंट टाइम होता है। असेंट टाइम क्या होता है, यथा जब वही वस्तु नीचे से ऊपर की ओर जाती है तो उस दौरान जो टाइम लगता है उसे असेंट टाइम कहते हैं। और डिसेंट टाइम क्या होता है, जब वस्तु नीचे की ओर आने लगती है तो ये डिसेंट टाइम हो जाता है। ठीक है, long jump, high jump, triple jump, pole vault आदि में इस एसेंट टाइम डिसेंट टाइम का आपका प्रयोग होता है। परास क्या होता है कि किसी वस्तु द्वारा फेंके जाने पर जब फेंकी गई वस्तु अपने अधिकतम ऊंचाई पर होती है तो उसे हम परास कहते हैं। तो यहाँ पे अधिकतम ऊंचाई पर यहाँ पे होगी तो यहाँ पे ये परास हो जाएगा। ठीक है, एंड फेंकी गई वस्तु के उड्डयन पथ को ट्रेजेक्ट्री या ट्रेजेक्ट्री कहा जाता है। देखिए देखिए दोस्तों, याद रखिएगा, यहाँ पे मैंने क्या बताया कि फेंकी गई वस्तु के उड्डयन पथ को, ये जो पथ है इसको हम कहेंगे ट्रेजेक्ट्री। क्या कहेंगे? ट्रेजेक्ट्री, यानी कि हवा में फेंकी गई गेंद एक पथ पे जा रही है, ये प्रोजेक्टाइल का भाग है। लेकिन अगर पूछेगा कि फेंकी गई वस्तु के उड्डयन पथ को हम क्या कहते हैं, तो ट्रेजेक्ट्री कहेंगे। अगर पूछेगा कि उसका कैसा आकार बनता है, तब आप बताएंगे कि वर्टिकल है कि ऑब्लिक की है कि हॉरिजॉन्टल है। ठीक है, तो ट्रेजेक्ट्री तीन प्रकार का होता है, एक वर्टिकल यानी ऊर्ध्वाधर, दूसरा ऑब्लिक यानी परवलयाकार, और तीसरा क्षैतिज यानी हॉरिजॉन्टल। तो जो नब्बे अंश की डिग्री पर यदि हम कोई चीज़ फेंकेंगे तो वो वर्टिकल ट्रेजेक्ट्री बनेगा, इसमें कोई भी दूरी तय नहीं करेगी। ठीक है, प्रक्षेपण शून्य होगा। जबकि प्रक्षेपण अच्छा किस में होता है, दूसरा प्रकार जो होता है परवलयाकार ऑब्लिक्यू, तो ये आपका ऑब्लिक्यू है। तो यदि प्रक्षेपण का कोण परवलयाकार हो तो उसे हम ऑब्लिक्यू ट्रेजेक्ट्री कहते हैं। यदि क्वेश्चन पूछेगा कि फेंकी गई वस्तु के उड्डयन पथ को क्या कहते हैं, तो ट्रेजेक्ट्री कहा जाता है। अगर पूछेगा कि फे, फेंकी गई वस्तु में उड्डयन पथ में कैसा आकृति बनता है, तो परवलयाकार या ऑब्लिक्यू, ठीक है, बनेगा। ठीक है, तो यहाँ पे ध्यान रखिएगा इस बात को। पूछेगा कि फेंकी गई वस्तु के उड्डयन पथ को क्या कहते हैं, तो ट्रेजेक्ट्री। कैसा आकार बनता है, तो परवलयाकार। ठीक है, क्वेश्चन नंबर बीस है, कौन सा परीक्षण स्ट्रेंथ टेस्ट में सम्मिलित नहीं है? Which test is not include in strength test. दोस्तों पुलअप आपका स्ट्रेंथ टेस्ट के अंतर्गत आएगा, डिप्स है, पुशअप है, ये सभी चीज़ें। जबकि शटल रन जो है आपका एजिलिटी यानी चपलता मापता है, ये नहीं आएगा। क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, निम्न में से कौन सा खिलाड़ी डोपिंग का दोषी नहीं है? Which of the following sports person is not guilty for of doping. दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं कि कार्ल लुइस जो है ये भी डोपिंग का दोषी हैं। गोला फेंक में 2012 लंदन ओलंपिक पैरा ओलंपिक में भाग नहीं लेने दिया गया था इनको। और यहाँ पे देख सकते हैं बेन जॉनसन जो है वो उन्नीस सौ अट्ठासी सियोल ओलंपिक में स्टेनोजोल सेवन किए थे। उन्होंने 100 मीटर फराटा दौड़ को 9.76 सेकेंड में पार किया था। और डिएगो मैराडोना जो है वह अर्जेंटीना के चर्चित फुटबॉलर हैं, इन्होंने नेड्रोलॉन के सेवन किया था।
एंड यहाँ पे रिक डोमेन, डोमेंट ही बचे, तो यहाँ पे जो कौन सा ऑप्शन राइट होगा दोस्तों? रिक डोमेंट मुझे नहीं मिला कहीं। उसके अलावा तीनों चीज़ें मिल गई, Carl Lewis, Ben Johnson, Diego Maradona, ये तीनों पॉजिटिव थे, बट बुक में कार्ल लुइस को राइट आंसर दिया हुआ है। आप बताइए इसमें क्या होगा? रिक डोमेन तो मिला नहीं कहीं, तो यहाँ पे ये कन्फ्यूजन है। इस क्वेश्चन का आंसर आप देंगे ज़रूर। इसमें रिक डोमेन नहीं बोला तो बी ही हो सकता है, बट इसका कन्फ्यूजन है, मैं दूर करूँगी बाद में, इसको बताइएगा आंसर आपको आता होगा तो, ठीक है। क्वेश्चन नंबर बाईस है, शारीरिक शिक्षा उन अनुभवों का कुल जोड़ है जो व्यक्ति विशेष को प्रक्रिया से प्राप्त होता है। यह कथन किस, यह कथन का संबंध किससे है दोस्तों? ये क्वेश्चन बार बार परिभाषाएं, दो तीन परिभाषाएं पूछा जाता है। जैसे कि जब प्रक्रिया शब्द आए तो वो आपका होगा अनुभव के साथ, उन अनुभवों का कुल जोड़ है जो व्यक्ति विशेष को प्रक्रिया से प्राप्त होते हैं, तो ये आपका परिभाषा है डी ऑबरेट यूफर का। जबकि ऐसा कहेगा कि भीतरी अनुभव के कारण व्यक्ति विशेष में होने वाले परिवर्तन शब्द आए, परिवर्तनों के कुल जोड़ का, तो वहाँ पे भीतरी अनुभव के साथ परिवर्तन शब्द आए तो रोजालिंड कैसिडी का परिभाषा होगा। और अनुभवों का सामूहिक प्रभाव के साथ प्रक्रिया शब्द आए, प्रक्रिया शब्द, प्रोसेस शब्द, तो आपका ऑबरेट यूफर का परिभाषा होगा। और शारीरिक शिक्षा का संपूर्ण क्षेत्र शब्द आए तो वहाँ पे जेबी नैश का शारीरिक शिक्षा का सम, शारीरिक शिक्षा संपूर्ण शिक्षा प्रबंध का एक अभिन्न अंग है, तो अभिन्न अंग आते ही आप चार्ल्स से बूचर का परिभाषा जान लेंगे। और संतुलित अनुभवों का जोड़ आएगा तो आपका ब्राउनवेल का। अगर की पॉइंट बता रही हूँ मैं आपको, डिटेल में देखना है तो शारीरिक शिक्षा का परिभाषा, अर्थ परिभाषा जिसमें दिया हुआ है आपके थ्योरी सेशन में, उसको अच्छे से देखेंगे तो सभी चीज़ें आपको याद हो जाएगा। अगर सारी क्रिया, सारी क्रिया शब्द आए तो वहाँ पे आपका जे एफ विलियम्स का परिभाषा होगा। क्वेश्चन नंबर तेईस है, खेलकूद प्रशिक्षण में अतिभार का संबंध उस स्थिति से है जब, यानी overload, overload in sports training refers to a situation when. तो दोस्तों जब हम कोई यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, ऑक्सीजन का अंतर्ग्रहण शरीर की मांग को पूरा करने के लिए अपर्याप्त होता है तो हम उसे ओवरलोड कहते हैं। जैसे कि आप इतना हद तक एक्सरसाइज या एक्टिविटी कर दिए कि अब आपका सांस फूलने लगा है और तब भी आप कर रहे हैं, तो आपको ऊर्जा बनाने के लिए जितना ऑक्सीजन चाहिए होगा, जितना चाहिए होता है, उतना आपको मिल नहीं पा रहा है, तो वो ओवरलोड भी गिन दिया जाएगा। ठीक है, तो oxygen intake in insufficient to meet the body demands.
क्वेश्चन नंबर चौबीस है, निम्न में से किस रसायन का यदि लंबे समय तक प्रयोग किया जाए तो इसका प्रभाव थरथराहट, सिर दर्द, हृदय गति रुक जाने जैसे खतरे के रूप में सामने आता है? तो वो होता है बीटा टू एगोनिस्ट। ठीक है, तो डोपिंग के बारे में आपको डिटेल में जानना है तो डोपिंग वाले स्पोर्ट मेडिसिन यानी खेल चिकित्सा के Playlist में जाइए, डोपिंग के बारे में डिटेल में बताया गया है। क्वेश्चन नंबर पच्चीस है, बीएमआई यानी बॉडी मास इंडेक्स, इसको हिंदी में कहेंगे शरीर आकार सूचकांक, मोटापा जानने की विधि है। देखिए दोस्तों, मोटापा जानने की विधि है बीएमआई, याद रखिएगा। जो बीएमआई की गणना करने का सूत्र क्या है, तो बीएमआई में क्या देखा जाता है कि आपके हाइट के अनुसार आपका वजन है या नहीं है, कि उससे ज़्यादा है। ठीक है, तो आपका इसको ज्ञात करने का सूत्र होता है weight in KG upon height in metre square. ठीक है, तो weight in KG upon height in metre square, option number C यहाँ पे राइट आंसर होगा। ठीक है, यानी वेट आपका किलोग्राम में होगा और हाइट जो है जितना मीटर होगा उसका स्क्वायर हो जाएगा। उसके बाद निकालेंगे तो आपका बीएमआई कैलकुलेट हो जाएगा। जैसे कि बाईस दुनिया का सबसे अच्छा बीएमआई होता है, बाईस से ज़्यादा है तो आप मोटापा के शिकार हो जाएंगे, बाईस से चौबीस तक है तो सही है, उससे ज़्यादा होगा मोटापा का शिकार, तीस से ऊपर हो गया तो आप ओवरवेट हो जाएंगे, मोटापा। ठीक है, और अठारह से कम है तो आप अंडरवेट हैं यानी कमज़ोर हैं। क्वेश्चन नंबर छब्बीस है, शारीरिक क्रियाओं के मनोवैज्ञानिक आधार का अध्ययन है। तो यह खेल मनोविज्ञान है। दोस्तों खेल मनोविज्ञान बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है बच्चों के बिहेवियर्स एंड जो भी स्ट्रेस आते हैं, यानी खेल मनोविज्ञान शारीरिक क्रियाओं के मनोवैज्ञानिक आधार का अध्ययन है। यह मनोविज्ञान की वह शाखा है जो खेल के मैदान पर मानव व्यवहार से जुड़ी है। अभ्यास और प्रतियोगिता दोनों ही स्थितियों में यह उसके प्रदर्शन में गुणात्मक सुधार लाता है। तो अगर ये क्वेश्चन पूछेगा पूछेगा कि खेल मनोविज्ञान जो है आ, मैदान पर जो अभ्यास किया जाता है या प्रतियोगिता होता है उन स्थितियों में कैसा प्रभाव डालता है, तो गुणात्मक सुधार लाता है। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस है, निम्न में से कितने कितने के मध्य हॉकी गेंद का भार होता है? तो दोस्तों हॉकी गेंद का जो भार होता है एक सौ छप्पन से एक सौ तिरसठ ग्राम होता है। ठीक है, क्रिकेट और हॉकी का जो भार होता है सेम सेम होता है, तो एक सौ पचपन जो है के लगभग आपका क्रिकेट का होता है और हॉकी का एक सौ छप्पन से एक सौ तिरसठ ग्राम होता है। और हॉकी के जो मैदान होता है इक्यानवे दशमलव चार जीरो मीटर लंबाई यानी कि सौ गज होता है और चौड़ाई चौवन दशमलव आठ एक चार मीटर यानी कि साठ गज होता है। और गेंद का जो परिधि होता है आठ से नौ इंच लगभग होता है।
क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस है, निम्न में से कौन मानव शरीर के लिए आवश्यक सूक्ष्म तत्व है? Which of the following is essential micro elements for the human body? Micro तो हमारे जो रासायनिक तत्व होते हैं उसको दो भागों में डिवाइड किया गया है, Organic compound and inorganic compound. Organic compound जैसे जैविक अणु होते हैं जिसमें कार्बन, हाइड्रोजन एंड जैसे कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा, ये सभी आते हैं। इसके अंतर्गत कार्बन, हाइड्रोजन, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन आता है, जो आपके हमारा बॉडी जो है छियानवे दशमलव दो परसेंट भाग बना होता है। और जो अकार्बनिक होता है उसमें आपके मिनरल्स आते हैं, खनिज लवण, जो थ्री पॉइंट एट परसेंट यानी कुल चार परसेंट भाग होता है मानव शरीर में, ठीक है। और जो खनिज है ये दो भागों में बांटा गया है, मुख्य खनिज लवण यानी कि माइक्रो एलिमेंट्स और लघु खनिज लवण यानी कि सूक्ष्म खनिज लवण जो माइक्रो एलिमेंट्स होता है। माइक्रो जो शरीर को ज़्यादा आवश्यकता होती है जैसे calcium, phosphorus, potassium, sulphur, sodium, chlorine, magnesium. तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैग्नीशियम और सोडियम जो है वो माइक्रो यानी सूक्ष्म तत्व नहीं है, माइक्रो है, यानी कि बॉडी को ज़्यादा आवश्यकता होती है, मुख्य पोषक तत्व है, मिनरल्स हैं। जबकि माइक्रो, माइक्रो के अंतर्गत जो सूक्ष्म तत्व होता है उसके अंतर्गत शरीर को कम मात्रा में आवश्यकता होती है, जैसे कि iron, cobalt, copper, zinc, iodine, chromium, molybdenum, manganese, selenium and fluorine. तो यहाँ पे आपका जो है आयोडीन और लोहा यानी कि टू और थ्री, टू और थ्री वाला ऑप्शन कहाँ है? ऑप्शन नंबर बी है। तो आयोडीन और लोहा जो है आपको माइक्रो सूक्ष्म तत्व है। क्वेश्चन नंबर उनतीस है, यदि कोई मांसपेशी संकुचित होती है परंतु उसमें कोई गति न हो तो यह संकुचन क्या कहलाती है? If a muscles contracts but there is no movements in it then this method of contraction is called. दोस्तों इसे हम क्या कहेंगे? आइसोमेट्रिक कंट्रक्शन। कोई मूवमेंट नहीं हो रहा है तो हम आइसोमेट्रिक कंट्रक्शन कहते हैं, जैसे दीवार को धक्का मारना। क्वेश्चन नंबर तीस है, अच्छे स्वास्थ्य के लिए कौन से प्रकार की एक्सरसाइज आवश्यकता है? Which type of exercise is required for good health. दोस्तों हल्का, सख्त, मध्यम प्रकार का से मतलब नहीं है, आपको लगातार व्यायाम जो भी करना है आपको लगातार करना है। जैसे कि आपको खेलो इंडिया या यूथ फिट इंडिया की तरफ से ये बताया गया है या एक वैज्ञानिकों की रिसर्च से एक रखा गया है कि डेली बेसिस पे आधा घंटा रोज आपको एक्सरसाइज या एक्टिविटी करना अति आवश्यक होता है हर एक पर्सन को।
क्वेश्चन नंबर इकतीस है, मनुष्य के समाजीकरण की प्रक्रिया में निम्न में से क्या महत्वपूर्ण कारक है? तो दोस्तों इसमें सामाजिक तौर पर लोगों के बीच बातचीत, ये समाजीकरण की प्रक्रिया में महत्वपूर्ण कारक होता है। क्वेश्चन नंबर बत्तीस है, निम्न में से कौन सा परीक्षण शारीरिक दक्षता को मापने की विधि नहीं है? Which of the following test is not method of measuring physical fitness. तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं कूपर ट्वेल्व मिनट वॉक या रन जो है ये कार्डियो रेस्पिरेटरी एंड्योरेंस को मापता है, तो ये फिजिकल फिटनेस को माप रहा है। बॉडी मास इंडेक्स जो है बी बॉडी मास मापन ए भी जो है आपको वसा को मापता है। सीट और रीच टेस्ट जो है फ्लेक्सिबिलिटी को मापता है। तो ये सभी के सभी तीनों जो है फिजिकल फिटनेस को, शारीरिक दक्षता को मापता है। बट ऊंचाई मापन ये स्टेडियोमीटर से मापा जाता है, जो फिजिकल फिटनेस को नहीं मापता है, ये हमारे शारीरिक संरचना को मापता है। इसलिए ऊंचाई मापन आपका हाइट मेजरमेंट आपका शारीरिक दक्षता को मापने की विधि नहीं है। क्वेश्चन नंबर तैंतीस है कि शारीरिक शिक्षा के व्याख्यात्मक और बौद्धिक विकास के उद्देश्य में व्यक्ति की योग्यता को रेखांकित किया गया है। दोस्तों जिसके अंतर्गत व्याख्यात्मक बौद्धिक विकास होगा वह ठीक ढंग से सोचने और समस्या को हल करने की योग्यता उसमें ज़्यादा अच्छा होगी। क्वेश्चन नंबर चौंतीस है, भारत ने दूसरी बार एशियाई खेलों में कौन से वर्ष में कराए थे? In which year did India host Asian game for the second time? दोस्तों आप जानते हैं कि उन्नीस सौ इक्यावन में नई दिल्ली में प्रथम एशियन गेम्स शुरू हुआ था। कब हुआ था? उन्नीस सौ इक्यावन में नई दिल्ली में। एंड दूसरी बार दो हज़ार बाईस बयासी, उन्नीस सौ बयासी नई दिल्ली में शुरू हुआ था दूसरी बार एशियन गेम। याद रखिएगा, प्रथम बार उन्नीस सौ इक्यावन नई दिल्ली में, और इसके पितामह कहे जाते हैं प्रोफेसर जी डी सोंधी। और दूसरी बार एशिया में संपन्न हुआ था, भारत में संपन्न हुआ था उन्नीस सौ बयासी नई दिल्ली में। याद रखिएगा, तो उन्नीस सौ बयासी नई दिल्ली में। अगर राष्ट्रमंडल खेल पूछता भारत में कब संपन्न हुआ था, तो दो हज़ार दस नई दिल्ली में। और दो हज़ार चौदह में एशियन गेम दक्षिण कोरिया के इंचियोन नामक शहर में हुआ था, जबकि दो हज़ार अठारह का एशियन गेम हुआ था इंडोनेशिया की राजधानी जकार्ता और पालेमबांग में। जबकि दो हज़ार चौबीस का जो, दो हज़ार बाईस का जो एशियन गेम था वो दो हज़ार कोविड नाइन्टीन के कारण एक साल बाद हुआ दो हज़ार तेईस में हुआंगझोउ चीन में। जो दो हज़ार तेईस में एशियन गेम हुआ है, उन्नीसवां एशियन गेम हुआंगझोउ चीन में, उसमें भारत ने एक सौ सात पदक जीता है, जिसमें अट्ठाईस गोल्ड, अड़तीस रजत और इकतालीस कांस्य पदक जीता है, कुल एक सौ सात पदक, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर पैंतीस है, शारीरिक शिक्षा का स्वर्ण युग किसे कहते हैं? तो golden age of physical education is called, तो उत्तर एथेंस काल को कहा जाता है।
क्वेश्चन नंबर छत्तीस है, यहाँ पे आपको मिलान करना है। हमारा जो कंधा यानी शोल्डर है ये किसमें आ जाएगा, ज्वाइंट से रिलेटेड है, तो ये मल्टी एक्सियल ज्वाइंट यानी कि बॉल एंड सॉकेट ज्वाइंट में आएगा, एक से अधिक अक्ष में गति करता है, तो ए का फोर हो जाएगा, ठीक है, ए का फोर हो गया। एंड कोहनी हमारा क्या हुआ, कोहनी जो एक ही अक्ष में गति करती है, यूनिएक्सियल ज्वाइंट है, जैसे दरवाज़ा एक तरफ घूमता है, इसे हम हिंज ज्वाइंट और कोर संधि भी कहते हैं, तो यहाँ पे हिंज ज्वाइंट हो जाएगा बी का थ्री। एंड गर्दन जो है पिवट ज्वाइंट जो रोटेशन मूवमेंट करता है, तो आपका सी का टू हो जाएगा। एंड कलाई जो हो, हो गया कार्पस और टार्सस ज्वाइंट, जो ग्लाइडिंग ज्वाइंट एक हड्डी दूसरी हड्डी पर सरकती है तो ग्लाइडिंग ज्वाइंट हो जाएगा, ठीक है, डी का वन। यहाँ पे कलाई आपका ग्लाइडिंग ज्वाइंट नहीं दिया रहता है तो कॉन्डिलाइट ज्वाइंट हो जाता है, जो दो तलों में गति करती है। तो कार्पस टॉर्सस देगा तो आपका ग्लाइडिंग, और कलाई या रिस्ट देगा तो कॉन्डिलॉइड ज्वाइंट होगा। तो यहाँ पे three four four three two one यानी कि ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर सैंतीस है, खेल कूद में स्कोलियोसिस का उच्च स्तर देखा जाता है। Which sports have a high incidence of scoliosis. तो दोस्तों खेलकूद में स्कोलियोसिस सबसे ज़्यादा देखा जाता है जिम्नास्ट और तैराक में, जिम्नास्ट एंड स्विमर्स यानी तैराक में, क्योंकि जो स्कोलियोसिस जो है रीढ़ की हड्डी के टेढ़ेपन अर्थात पार्श्विक वक्रता यानी लेटरल डिविएशन ऑफ स्पाइन तिरछा हो जाता है, जिससे व्यक्ति की संपूर्ण रीढ़ वक्राकार हो जाती है और सी या एस आकार का हो सकती है। कुछ विशिष्ट खेलों जैसे तैराकी, जिम्नास्टिक आदि से संबंध खिलाड़ियों में इस रोग की संभावना अधिक उत्पन्न होती है। इन खिलाड़ियों में रीढ़ की हड्डी के जोड़ों में ढीलापन आ जाने से ऐसी संभावना उत्पन्न होती है, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर अड़तीस में आज के सेशन का लास्ट क्वेश्चन है, प्राचीन परंपरा में सूर्य नमस्कार है। Surya Namaskar is from Asian tradition. तो दोस्तों प्राचीन परंपरा में सूर्य नमस्कार जो है एक व्यवस्थित शारीरिक व्यायाम है। एक से बारह बारह कुल प्रकार के होते हैं, इसमें बारह भाग होते हैं सूर्य नमस्कार के, आप सबको पता है, डेली बेसिस पे आप सब करते भी होंगे। और जिसमें से बारह आसन या बारह चरण होते हैं, जिसमें आसन कुछ कम ही होते हैं, यानी दो दो बार दो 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 चीज़ें रिपीट होती है, कुछ कुल शायद आठ प्रकार आठ आसन आ जाते हैं उसमें, लेकिन चरण कितने होते हैं, बारह चरण। तो एक वीडियो में सूर्य नमस्कार पर भी बना दूंगी, टेंशन न लीजिए। दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो प्रैक्टिस में, तब तक के लिए जय हिंद।